जब बच्चों को दस्त की समस्या रहती है या फिर पेचिश की समस्या रहती है या फिर पेट में मरोड़ होता है या फिर बच्चों को गैस की समस्या रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पिलाने के लिए बच्चों को दिया जाता है। और इस सिरप का उपयोग बच्चों में क्या दिक्कत, क्या परेशानी, क्या बीमारी रहने पर डॉक्टर बच्चों को पिलाने के लिए देते हैं और इस सिरप का उपयोग किन किन दिक्कत, किन किन परेशानियों में उपयोग किया जाता है, जब बच्चों को क्या दिक्कत रहता है तब ये डॉक्टर सिरप पिलाने के लिए देते हैं। इस सिरप का डोज क्या होता है, इस सिरप को पिलाना कैसे होता है, इस सिरप का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, सिरप में क्या कंपोजिशन पाया जाता है, क्या साल्ट पाया जाता है, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे।
और इस
इस सिरप का उपयोग जब छोटे बच्चों में दस्त की समस्या रहता है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पिलाने के लिए दिया जाता है, जिससे जो बच्चे को दस्त का प्रॉब्लम रहता है वो ठीक हो जाता है। और जैसे कि इस सिरप का उपयोग छोटे बच्चों में जब छोटे बच्चों को पेचिश की समस्या रहती है, जैसे कि पेचिश के साथ में अगर दस्त और पेचिश की समस्या बच्चों को रहता है तब ये सिरप पिलाने के लिए दिया जाता है। ये सिरप दस्त और पेचिश दोनों को ठीक करता है। और जैसे कि अगर बच्चों को दस्त या फिर पेचिश की समस्या रहती है तो आपने देखा होगा बच्चे के पेट में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है, पेट में मरोड़ सा होता है और पेट में गैस का प्रॉब्लम भी रहता है, तब डॉक्टर के द्वारा इन सारी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए ये सिरप बच्चों को पिलाने के लिए दिया जाता है। लेकिन इस सिरप का सबसे ज़्यादा उपयोग अगर बच्चों को दस्त की समस्या है या फिर पेचिश की समस्या है या फिर बच्चे के पेट में गैस बना हुआ है, गैस के कारण उसके पेट में दर्द हो रहा है या फिर पेट में ऐंठन सा हो रहा है, मरोड़ सा हो रहा है, तब इस समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप बच्चों को पिलाने के लिए दिया जाता है। डिसेंट्री की समस्या में इस सिरप का उपयोग किया जाता है। डिसेंट्री एक तरह का लूज मोशन की प्रॉब्लम छोटे बच्चों में देखा जाता है। डिसेंट्री की समस्या में भी इस सिरप का उपयोग छोटे बच्चों में करने के लिए यानी छोटे बच्चों को पिलाने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। डिसेंट्री की केस डिसेंट्री की समस्या में बच्चों को बार बार लूज मोशन की समस्या आएगी, बार बार लेटरिन का प्रॉब्लम रहेगा, तब ये समस्या ठीक करने के लिए ये सिरप बच्चों को पिलाने के लिए डॉक्टर देते हैं।
में और
जैसे कि आपने देखा होगा जब छोटे बच्चों को दस्त की समस्या रहती है या फिर पेचिश की समस्या रहती है या फिर पेट में दर्द रहता है या फिर पेट में गैस बन जाता है, उसकी वजह से उनके पेट में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है। और जैसे कि जो बच्चों का पेट होता है वो फूल जाता है, तब इन सारी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप छोटे बच्चों में पिलाने के लिए दिया जाता है।
और
और इस सिरप का सबसे ज़्यादा उपयोग जैसे कि छोटे बच्चों के अगर दांत में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ओफ्लोक्सासिन, मेट्रोनिडाजोल।
जोल कॉम्बिनेशन का ये सिरप दिया जाता है। जब बच्चों को डेंटल इन्फेक्शन की समस्या रहता है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है। ये सिरप डेंटल की समस्या में काफ़ी अच्छा काम करता है। और जैसे कि छोटे बच्चों में पाइल्स की समस्या हो जाता है या फिर फिशर की समस्या हो जाता है, तब भी डॉक्टर के द्वारा ये समस्या को ठीक करने के लिए ये सिरप पिलाने के लिए छोटे बच्चों को दिया जाता है। चलिए अब हम आपको इस सिरप के कंपोजिशन के बारे में बताते हैं। इस सिरप में क्या दवा, क्या साल्ट पाया जाता है। जैसे कि इसमें जो साल्ट पाया जाता है ओफ्लॉक्सासिन, मेट्रोनिडाजोल और सिमेथिकोन, ये सभी कंपोजिशन इस सिरप में पाया जाता है। चलिए अब हम आपको इस सिरप के डोज के बारे में बताते हैं। ये सिरप बच्चों को कैसे पिलाया जाता है। जैसे कि जो सिरप का डोज होता है ये बच्चे की दिक्कत, परेशानी और उसकी एज और उसके वेट के अकॉर्डिंग डॉक्टर देख के ये दवा निर्धारित करके बताते हैं। लेकिन अगर बच्चा छः महीने से लेकर एक साल के बीच में है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप एक से डेढ़ एम एल पिलाने के लिए बताया जाता है। अगर बच्चा एक साल से लेकर ढाई साल के बीच में होता है या फिर तीन साल का होता है तब डॉक्टर के द्वारा ढाई से तीन एम एल पिलाने के लिए बताया जाता है। और बच्चा अगर एक साल से लेकर पाँच साल के बीच में होता है तब डॉक्टर के द्वारा पाँच से छः एम एल पिलाने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप बताया जाता है।
यह सिरप
दिन में दो बार पिलाने के लिए बताया जाता है। चलिए अब हम आपको इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं।
है।
इस सिरप का क्या क्या साइड इफ़ेक्ट देखा गया, जैसे कि बच्चे को नोजिया की समस्या हो सकती है, वोमिटिंग की समस्या हो सकती है। अगर ये सिरप आप अपने बच्चे को ओवरडोज की मात्रा में देंगे तो आपको बच्चे को बहुत ज़्यादा नींद की प्रॉब्लम आ सकती है, सिर में दर्द सा हो सकता है। तो ये सब साइड इफ़ेक्ट अगर आपके बच्चे को दिखे तो तुरंत ये सिरप बंद कर दें और अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से तुरंत संपर्क करें। कोई भी मेडिसिन, कोई भी दवा, कोई भी सिरप कभी भी आप अपनी मर्जी से अपने बच्चे को ना दें। अगर आपके बच्चे को कोई दिक्कत, कोई परेशानी है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से ज़रूर संपर्क करें।